अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? चलिए बनाते हैं आज कुछ हेल्दी सा। इसके लिए मैंने दो कप साबूदाने को छः घंटे पहले पानी में भिगा दिया था और उसके बाद मैंने इसको एक स्ट्रेनर में इस तरह से छान के साइड में रख दिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें दो टेबल स्पून हम ऑयल ऐड करेंगे और इसमें कच्ची मूंगफली डाल देंगे हम। और मूंगफली को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसका कच्चापन दूर ना हो जाए, ये थोड़ी कुरकुरी हो जाए, क्रंची हो जाए। लो फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है, वरना ये बहुत जल्दी काली हो जाएगी और अंदर से पक भी नहीं पाएगी। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और ये अंदर से अच्छी तरह से क्रंची भी हो गई है। इसे निकाल के हम उसी ऑयल में एक मीडियम साइज़ की प्याज ऐड कर देंगे और उसको ट्रांसल्यूसेंट होने तक हल्का सा बस सौते करेंगे। और जब ये थोड़ा सा कलर चेंज कर देगी तो इसमें हम एक हरी मिर्च ऐड कर देंगे और उसके बाद इसको भी थोड़ा सा सौते करेंगे ऑयल में और जो हमने साबूदाना साइड में रखा था उसको हम इसमें डाल देंगे। इसको मिक्स करेंगे सारी चीज़ों के साथ और इसके साथ ही हम इसमें फ्राई करी हुई मूंगफली ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे हम। फ्लेम को हमें लो रखना है, अभी हाई नहीं करना है। कुछ SPICES जाएंगी जैसे कि नमक वन टीस्पून, भुना ज़ीरा वन टीस्पून, चाट मसाला हाफ़ टी स्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से आप एडजस्ट कर लीजिएगा। और बस इतनी सिंपल चीज़ों के साथ ये मज़ेदार सी डिश बन के तैयार हो जाती है। इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे हम अच्छी तरह से और इसको इसमें लास्ट में हम थोड़ा सा हाफ़ लेमन इसमें स्क्वीज़ कर देंगे और बस इसको सर्विंग बोल में हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म। बहुत अच्छी लगेगी, इफ़्तार में ज़रूर बनाइए, हेल्दी भी है और साथ साथ टेस्टी भी है। और इसके ऊपर लास्ट में थोड़ा सा हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे। और इसी के साथ मैं अपनी अगली वीडियो तक अलविदा कहती हूँ। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मेरी वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you.